Hello friends, welcome to my channel Study with Kartik. तो we will study maths rational numbers. तो आज हम लोग सीखेंगे कि रेशनल नंबर्स को डिवाइड कैसे करते हैं। तो रेशनल नंबर्स को डिवाइड करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, a by b divided by c by d is equal to a by b into d by c. तो अगर दो रेशनल नंबर्स का हम लोग डिवाइड कर रहे हैं तो जो दूसरा रेशनल नंबर होता है, जो कि हम लोग मान लेते हैं कि सी बाई डी है, तो उसका हम लोग लेते हैं रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल हो गया सी बाई डी का डी बाई सी, यानी कि अगर है सी बाई डी का अगर वैल्यू है वन बाई टू तो उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई वन या फिर सिंपली टू। फिर हम लोग दोनों रेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिर उसका आंसर हम लोग को मिल जाता है। हम लोग एक बार इसे करके देखते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है divide four by nine divide by minus five by twelve. इसे हम लोग लिखते हैं four by nine into minus five by twelve है, उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा ट्वेल्व बाई माइनस फाइव, उसी का उल्टा। तो फोर बाई नाइन इंटू अब यहाँ पर ट्वेल्व बाई माइनस फाइव है तो इसका डिनोमिनेटर है नेगेटिव, तो इसे हम लोग बनाएंगे पॉजिटिव। हम लोग इसे कर सकते हैं माइनस वन से मल्टीप्लाई करके, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व बाई फाइव। फिर अब इसे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे four into minus twelve by nine into five, फिर इसे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे और आंसर फिर आ जाएगा। तो थ्री थ्री जा नाइन हो गया, ये थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये हो जाएगा माइनस फोर। तो फिर four into minus four, four into minus four by three into five, तो इसे हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर इंटू माइनस फोर हो गया minus sixteen by three into five हो जाएगा फिफ्टीन। अभी और रिड्यूस नहीं हो रहा, तो यही हो गया इसका फाइनल आंसर। हम लोग दूसरा भी क्वेश्चन करते हैं, minus eight divided by minus five by sixteen, ये हो गया माइनस एट बाई वन, इसे हम लोग लिख सकते हैं माइनस एट बाई वन। फिर इसे हम लोग करेंगे multiply, minus five by sixteen का हो गया reciprocal sixteen by minus five, फिर minus eight by one into, इसे हम लोग बना देंगे पॉजिटिव, डिनोमिनेटर होगा पॉजिटिव, तो into minus sixteen by five, तो minus eight into minus sixteen, इसे हम लोग अब करते हैं multiply, minus eight into minus sixteen by five, तो इसे हम लोग अब करते हैं multiply minus eight into minus sixteen by five, ये है वन इंटू फाइव। तो अब यहाँ पर दो नेगेटिव इंटीजर्स, यहाँ पर दो नेगेटिव नंबर्स। अब अगर दो नेगेटिव नंबर्स का हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आता है पॉजिटिव। तो इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर माइनस एट और माइनस सिक्सटीन है, उन दोनों का अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें और अगर हम लोग एट और सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करें तो दोनों का आंसर एग्जैक्ट सेम ही आएगा, दोनों का आंसर पॉजिटिव आएगा और सेम ही आएगा। तो इसलिए हम लोग इसे कंफ्यूजन कम करने के लिए हम लोग इसे, इसे एट इंटू सिक्सटीन भी लिख सकते हैं, ये भी सही होगा। हम लोग नेगेटिव साइन हटा सकते हैं क्योंकि ये दोनों का सम, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो होगा पॉजिटिव, नेगेटिव और नेगेटिव होता है पॉजिटिव। तो eight into sixteen by one into five, Eight into sixteen by one into five, ये रिड्यूस नहीं हो रहा तो इसे हम लोग करते हैं multiply sixteen into eight one twenty eight और ये वन इंटू फाइव फाइव, तो अब ये और रिड्यूस नहीं हो रहा तो यही हो गया इसका final answer one twenty eight by five. अब लास्ट क्वेश्चन है minus sixteen by thirty five divided by minus fifteen by fourteen. Minus sixteen by thirty five into minus fifteen by fourteen का रेसिप्रोकल हो गया fourteen minus four fourteen by minus fifteen. अब इसका डिनोमिनेटर हम लोग फिर से पॉजिटिव कर देंगे, minus sixteen by thirty five into minus fourteen by fifteen. हम लोग ये कर सकते हैं माइनस वन से इसको मल्टीप्लाई करके, तीन माइनस फोर्टीन बाई फिफ्टीन। फिर अब यहाँ पर भी दोनों इंटीजर्स नेगेटिव है, माइनस सिक्सटीन ये है sixteen into minus fourteen by thirty five into fifteen. तब ये दोनों इंटीजर्स नेगेटिव है तो इन हम लोग हम लोग बना देंगे पॉजिटिव, क्योंकि दोनों का सम आएगा positive, negative negative positive. Sixteen into fourteen by thirty five into fifteen, seven two जो फोर्टीन हो गया, ये रिड्यूस हो रहा है, सेवन फाइव जो थर्टी फाइव। अब इसे हम लोग करते हैं multiply sixteen into two by thirty five into fifteen, ये थर्टी फाइव बन गया है फाइव, तो फाइव इंटू फिफ्टीन, तो सिक्सटीन इंटू टू हो गया थर्टी टू और फिफ्टीन इंटू फाइव हो जाएगा सेवेंटी फाइव। तो अब ये और रिड्यूस नहीं हो रहा, तो ये हो गया इसका फाइनल आंसर। तो अगर हम लोग को दो डेसिमल नंबर्स को डिवाइड करना होता है तो पहले हम लोग देखते हैं कि वो दोनों उसका डिनोमिनेटर पॉजिटिव है कि नहीं। पहले हम लोग देखते हैं दूसरे रेशनल नंबर का होता है, उससे हम लोग कर देते हैं उसका रेसिप्रोकल। जैसे कि सी बाई डी है तो उसका हो जाएगा रेसिप्रोकल डी बाई सी, मतलब कि उसी का उल्टा। फिर हम लोग दोनों रेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर जो दूसरा रेशनल नंबर है या फिर कोई भी रेशनल नंबर है जिसका जो डिनोमिनेटर वो नेगेटिव है तो उसे हम लोग पहले पॉजिटिव बना देते हैं, फिर हम लोग दोनों को करते हैं मल्टीप्लाई। तो पहले हम लोग लेते हैं रेसिप्रोकल दूसरे रेशनल नंबर का, फिर हम लोग उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो गया इसका आंसर। तो इसी तरह से हम लोग रेशनल नंबर्स को डिवाइड करते हैं। So we'll start. So this is the end of the chapter. Please subscribe my channel and thank you so much for watching.